हाँ गुड मॉर्निंग। कहाँ थे आप पिछले क्लास में? हाँ आज कुछ लोग बढ़ गए हैं, पिछले क्लास में गायब थे। अच्छा, क्लास में च्युइंगम चबाना मना है, शायद आप लोगों को नहीं मालूम, सब चबा लेता है, बेंच के नीचे लगा देता है, इसलिए जो भी चबा रहे हो बाहर जाकर पहले फेंक के आओ, ठीक है। तो हम लोग टाइम एंड डिस्टेंस में कुछ क्वेश्चन देखे थे। क्वेश्चन नंबर वन ये था, a person travelling at five kilometre per hour crosses a pool, crosses, uh, crosses a pool in 15 minutes. Find the length of the pool. तो क्या फाइंड करना है? पूल की लंबाई। पूल की लंबाई कैसे, यानी डिस्टेंस, लेंथ मीन्स डिस्टेंस, और यहाँ डिस्टेंस में क्या होगा? स्पीड इनटू टाइम। तो पाँच की गति से जा रहा है और पंद्रह मिनट, देखो ये किलोमीटर पर आवर है और ये मिनट है। हम लोग को यही दो चीज मिलाना है कि अगर किलोमीटर पर आवर है तो समय भी आवर में होना चाहिए, या मीटर पर सेकंड है तो समय भी सेकंड में होना चाहिए, या इधर मिनट में है तो वो भी मिनट में होना चाहिए। तो हम लोग ऐसा कर सकते हैं क्या कि पाँच किलोमीटर जो पर आवर था इसको किससे मल्टीप्लाई कर दे, पाँच बटा अठारह, और ये मीटर पर सेकेंड हो गया। तो ये आपका हो गया क्या, स्पीड। ये क्या हो गया, स्पीड। और टाइम जो है वह मिनट है। अगर हम इसको मीटर पर सेकेंड में बदल लिए तो इसको भी सेकेंड में बदल लो, तो पंद्रह गुना साठ सेकेंड, अरे मिनट है, एक मिनट में साठ सेकेंड, तो पंद्रह मिनट में पंद्रह गुना साठ, सॉल्व किया तो बारह सौ पचास मीटर। देखो तो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगला क्वेश्चन है, By walking at four fifth of usual speed. देखो फ्रैक्शन में ऐसे पढ़ते हैं कि यूजुअल स्पीड फाइव था तो अभी वाला स्पीड फोर हो गया। यूजुअल जो डिनोमिनेटर होता है वही शुरू वाला हो गया, तो शुरू का स्पीड फाइव था तो अब का स्पीड फोर है। तो स्पीड पहले क्या था? फाइव, और अब ये क्या हो गया? फोर। तो टाइम का रेशियो क्या होगा? चार और पाँच, ठीक है। और क्या कर रहा है? छह मिनट देर से पहुंचता है, यानी समय का अंतर छह मिनट। तो बताओ ये पाँच एक्स माइनस चार एक्स यानी ये बराबर है छः मिनट, तो एक्स बराबर छः मिनट। तो क्या निकालना है जी? फोर एक्स, तो चार गुना छः चौबीस मिनट, चार गुना छः चौबीस मिनट। मैंने बताया था ऐसे क्वेश्चन को आप डायरेक्ट ऐसे भी बना सकते हो। पाँच और चार का अंतर कितना है? एक, एक बराबर है छः मिनट, तो चार बराबर चार गुना छः चौबीस मिनट। जो लोग लेट से आए हैं थोड़ा खड़े हो जाइए। तो छुट्टी लेके गए थे क्या? हाँ, कौन छुट्टी लिया था? केवल वो छुट्टी ली थी? नहीं थी से क्या मतलब है? तुम कहाँ जहाँ खड़े रहोगे पूरा क्लास रहेगा तुम्हारे साथ, तो सबका छुट्टी हो गया। सर हम आ रहे हैं तो सब चला जाएगा पीछे पीछे। हाँ, तुम कहाँ पूछिए तुम? तो जब मुकेश भैया पढ़ाएंगे तो पढ़ना, मुकेश भैया कभी पढ़ाएंगे ना तो उसी समय आ जाना। क्लास में सर हैं, ऑफिस में सर हैं, तो हम मुकेश भैया से जाएंगे पूछने, जो आदमी हमारा फेवर में काम कर रहे हैं उसी के पास। रिकॉर्डिंग हो रहा है तो क्या हो गया, ये भी तो मालूम होना चाहिए कि सर डांटते भी हैं। चलो अगला पढ़ो, question number four. A horse runs at, सब ध्यान से देखना, अ हॉर्स हम लोग जीरो लेवल से ऊपर की ओर बढ़ रहे हैं, क्वेश्चन तो, अ, जीरो से टॉप लेवल की ओर है। A horse runs at thirty kilometre per hour and his distance finished in two hours. And वो डिस्टेंस को फिनिश कर रहा है कितने समय में? If he one एक घोड़ा 30 के स्पीड से दौड़ता है और उसकी दूरी दो घंटे में समाप्त करता है। यदि वह एक घंटे में दूरी पूरी करता है तो किस गति से दौड़ता है? तो बताओ पहले स्पीड क्या था? अच्छा ऐसे लिख सकते हैं क्या? डिस्टेंस बराबर होगा स्पीड इंटू टाइम। अगर देखो कि सेम डिस्टेंस की बात की जा रही है कि पहले इस स्पीड से जाता था तो यहाँ इतने समय में, अब इस स्पीड से जा रहा है तो इतने समय में, यानी दूरी सेम अगर हो तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं क्या? डी वन डिस्टेंस बराबर S one into T one बराबर S two into T two, ये लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? तो आगे क्या कर रहा है? एस वन यानी तीस और समय कितना? दो घंटा और एक्स इंटू वन आवर कितना होगा? साठ ऑप्शन नहीं है तो नन ऑफ तीस। पहले तुम लोग डेढ़ घंटा पे बना रहे थे, अब हम लोग किससे पे बना रहे हैं? एक घंटा पे। तो आंसर क्या होगा? साठ किलोमीटर पर आवर। यहाँ ऐसे कह सकता है कि स्पीड को कितना बढ़ाना पड़ेगा, तो साठ में से तीस घटा देते, चूंकि पहले वाला स्पीड क्या था तीस, यानी अगर उसी डिस्टेंस को एक घंटा में जाना हो तो क्या होगा? तो स्पीड को या तो कहें कि साठ के स्पीड से जाना होगा या स्पीड को तीस किलोमीटर पर आवर बढ़ाना होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है, पढ़िए। राम और भरत समान दूरी छः की गति से तय करते हैं और 10 किलोमीटर क्रमशः, मतलब 6 और 10। देखो Ram and Bharat travel the same distance at the rate of 6 और दूसरा है at the rate of 10। If Ram takes 30 minutes longer than Bharat, 30 minute longer मतलब ज्यादा, ट्रांसलेट ये गड़बड़ किया है। राम और भरत समान दूरी 6 किलोमीटर प्रति घंटा तथा और 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करते हैं ना, की चाल से तय करते हैं। यदि राम भरत से 30 मिनट अधिक समय लेता है तो ऐसे लिखे क्या, डिस्टेंस बराबर डी और एक का स्पीड क्या है 6 और दूसरे का स्पीड क्या है 10, तो D by six minus D by ten बराबर कितना, थर्टी बाई सिक्सटी।
ये दो बार में सॉल्व कीजिए। छः और दस का एलसीएम कितना? तीस, five D minus three D बराबर और four D equal to thirty, तो D equal to seven point five. देखो तो है। नेक्स्ट अगला question, a person run at 6 kilometre per hour, how much distance he will cover in 30 second? है क्वेश्चन। किस स्पीड से जा रहा है और 30 सेकेंड में कह रहा है। देखो ये आवर में है और ये सेकेंड कह रहा है, तो distance equal to speed into time, और स्पीड क्या है? 6 किलोमीटर, तो इसको हम लोग मीटर पर सेकेंड में बदल लें तो गुना पाँच बटा, देखो स्पीड को बदलने के लिए अठारह बटा पाँच या पाँच बटा अठारह लगाते हैं, किसको बदलने के लिए? स्पीड को, तो इंटू पाँच बटा अठारह मीटर पर, अब सेकेंड वाले से गुना करोगे ना तो सेकेंड और सेकेंड कैंसिल हो जाएगा। कितना आंसर आया? 50 मीटर बराबर 50 मीटर। सबको क्लियर है कि स्पीड मालूम है, टाइम कह रहा है तो स्पीड इनटू टाइम। नेक्स्ट, 6 की गति से दौड़ता है, 30 सेकेंड में कितनी दूर तय करेगा? हो गया। एक कार 40 किलोमीटर की दूरी तय करता है 9 घंटा में और समान दूरी 60 की रफ्तार से यात्रा में उसका कुल समय ज्ञात कीजिए। A car cover 40 kilometre per hour in 9 hour और same distance 60 kilometre per hour speed. Find its total time in journey. क्या होगा? 40 into is equal to 60 into x, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा? 6 आवर्स। नेक्स्ट, A boy takes as much time in running 10 meter as a car takes in covering 25 meter. यानी एक लड़का 10 मीटर दौड़ने में उतना समय लेता है जितना एक कार 25 मीटर चलने में। यानी जितना समय में कार 25 मीटर गया, लड़-, कार का तो स्पीड ज़्यादा होगा, तो कार गया कितना 25 मीटर और लड़का जा रहा है कितना 10 मीटर। तो क्या पूछ रहा है, कार द्वारा 1 किलोमीटर तय करने में लड़के के द्वारा तय की गई दूरी। मतलब कार का कितना 25 मीटर था तो बॉयज का कितना 10 मीटर। तो इसका अगर 1 मीटर होता तो बॉय का 10 बटा पच्चीस, इसका करा 1 किलोमीटर, 1 किलोमीटर मतलब 1000 मीटर, तो 10 गुना 1000 बटा पच्चीस यानी 400 मीटर। बोलिए कोई प्रॉब्लम? थोड़ा सा ट्रांसलेट गूगल किया है कहीं कहीं, वो थोड़ा गलत किया, बाकी ठीक है। Car complete a certain journey in 8 hours, ये तय करता है 40 आधा 40 के स्पीड से और नेक्स्ट 60 के स्पीड से। तो पूछ रहा है टोटल लेंथ ऑफ जर्नी। अच्छा, टोटल लेंथ ऑफ जर्नी में आधा जा रहा है और अगला आधा जा रहा है, तो डिस्टेंस को डी मान लें, तो आधा डी बाई टू, अगला आधा भी डी बाई टू। तो मान लें टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस बराबर कितना डी किलोमीटर। तो आधा जा रहा है कितने समय में, आ, किस स्पीड से, तो आधा मतलब D by two into forty, और अगला आधा फिर डी बाई टू इंटू, और ये कुल समय कितना लग रहा है 8 घंटे। T one plus T two है, T one plus T two बराबर कितना आवर्स, 8 आवर्स। और टी मतलब D by D one by S one plus D two by S two, और this is equal to 8 hours. अब पूछ रहा है यात्रा की कुल लंबाई, तो डी बताना है, जल्दी निकालिए। D by eighty plus D by one twenty बराबर 8 आवर्स। दोनों का एलसीएम 240, three D plus two D is equal to eight, और फाइव डी बराबर आठ सौ, आठ गुना दो सौ चालीस, तो डी बराबर कितना एट इंटू फोर्टी एट, आठ अट्ठे चौंसठ, बत्तीस छः अड़तीस। देखिए क्वेश्चन का आंसर DISTANCE कितना आएगा, 384। अच्छा पता है यहाँ पे क्वेश्चन दो तीन ढंग से पूछता है। एक तो पूछा टोटल DISTANCE, तो आप बता दिए, तो क्वेश्चन ये पूछ सकता है आधा DISTANCE, या कहेगा आधा जा रहा है कार से, आधा जा रहा है बस से, तो बस से कितना दूर गया, मतलब आधा, ठीक है। तो उस चीज पे ध्यान देना। आज जब टोटल पूछेगा तभी आप डी बताना। कोई प्रॉब्लम? नेक्स्ट, एक व्यक्ति 24 मिनट में एक दूरी तय करता है यदि वह 27 के स्पीड से जाता है, यानी 27 के स्पीड से जा रहा है तो 24 मिनट लग रहा है। कह रहा 18 मिनट में जाना चाह रहा है तो किस गति से दौड़ना चाहिए? फिर वही चीज हो गया क्या कि DISTANCE बराबर S one into T one is equal to S two into T two. अब बताओ एस वन कितना है यहाँ पे, पहला स्पीड 27 और पहला टाइम 24 मिनट, दूसरा स्पीड एक्स और दूसरा टाइम, अच्छा जब ये भी मिनट है ये भी मिनट है तो आवर में हम लोग नहीं बदलेंगे, ऐसे भी लेके चल देंगे। तो ये छः तिया छः चौका छः तिया तीन से नौ बार में, यानी एक्स बराबर नौ चौका छत्तीस किलोमीटर पर आवर है। Next, a man walked to a town at the rate of 8 and back at the rate of 6. How far has he walked the whole time? 7 hours. Whole time 7 hours, यानी T1 plus T2 7 घंटे है, है ना। और तो वह कितनी दूर चला? The whole time occupied having been 7 hours. A man walked to a town at the rate of 8 और ride back at the rate of 6. The DISTANCE को D ले लें तो जा रहा है किस स्पीड से 8 और लौट रहा है किस स्पीड से 6 और टोटल समय क्या लग रहा है 8 आवर्स। 8 है कि 7 है? 7 आवर्स।
D by eight plus D by six is equal to seven hours. कितना है डी का मान? दोनों का एलसीएम चौबीस, three D plus four D बराबर सेवन, सात से सात का तो ये ट्वेंटी फोर आ रहा है ना जी, तो फोर्टी एट कौन बोल रहा है? How far has he walk, walk वाला एक ही तरफ से वॉक जा रहा है, दूसरे तरफ से राइडिंग करते हुए आ रहा है। चला है, वॉकिंग, वॉकिंग मतलब साइकिल पर कि बाइक पर कि कार पे? बाइक पर। आप समझ में आया? तो हिंदी में भी ठीक है चला है, और इंग्लिश में भी ठीक है how far has he walk. क्या दिया हुआ है? अ मैन वॉक, ध्यान दो, जा रहा है एट के स्पीड से और राइट बैक हो रहा है, ठीक है, कुल कितने मिल, अगर टोटल डिस्टेंस ट्रैवल्ड कहता तो आ, आ, चौबीस चौबीस अड़तालीस, और टोटल डिस्टेंस वॉक कहेगा तो चौबीस, टोटल डिस्टेंस राइड कहेगा तो चौबीस। तो एक तरफ वॉक करके गया। अब क्वेश्चन जैसा का है वैसा ले लो, यहाँ पे तो यही कह रहा है बोर्ड पे जो क्वेश्चन है उसके हिसाब से चौबीस, क्योंकि वहाँ पे ट्रांसलेट कहीं और से हुआ होगा, ये ट्रांसलेट सही, अ, गूगल ने किया है, फिर गूगल किया है तो ट्वेंटी फोर, क्योंकि चला वॉक, वॉक तो एक ही साइड है। हम लोगों को गर्मी नहीं लग रही, पढ़ो कोई प्लीज नहीं, पढ़िए। जिन लोगों को गर्मी लगेगा वो ठंडी में आना, छह महीना छुट्टी ले लो उसके बाद आना। चलिए पढ़िए।
A car, a car complete a certain journey 8 hours में, it covers half the distance 40 और रेस्ट 60। देखो गप करोगे क्लास से बाहर कर देंगे, जिनको अच्छे से आता है वो लोग बाहर इंतजार करना, और जो लोग पढ़ने आए हैं वो चुपचाप समझते रहिए, पढ़ते रहिए, ठीक है। क्योंकि आप लोग खाना पानी सब लेके आते हो क्लास में, सोचते हो कि यार वहाँ पे एसी चलवा लेंगे और बैठ, पूरे गर्मी में फैन नहीं चलेगा, हम भी रहेंगे तुम्हारे साथ। अच्छा देखते हैं, तो या तो हम कोशिश करें कि एक महीने में समाप्त कर दे तुम्हारा बैच। आधा दूरी आधा दूरी, बोलो जी क्या लिखेंगे? डी बाई टू, अगला आधा डी बाई टू, पहला जा रहा है किस स्पीड से और दूसरा तो D by two into into और टोटल समय 8 आवर्स, तो डी बटा प्लस डी बटा बराबर 80 और 120 का एलसीएम 208 से तीन, three D plus two D बराबर, रिपीट है ना, फाइव डी बराबर आठ गुना दो सौ चालीस, तो डी बराबर आठ गुना दो सौ चालीस बटा पाँच, ये तो पढ़ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 13 रिपीट है तो आगे बढ़ जाते हैं। Question number 13, two men A and B walk from P से Q a distance of 18 kilometre. P और क्यू, ये है पी और ये है क्यू, और डिस्टेंस कितना है ये 18 किलोमीटर। सब लोग अच्छे से देखना, ये 18 किलोमीटर है। आगे बढ़िए, ए का स्पीड 4 किलोमीटर पर आवर और बी का स्पीड 5 किलोमीटर पर आवर। क्या कह रहा है कि respectively B reaches Q, returns immediately and meets A at R. B कौन चला जा रहा है? बी यहाँ तुरंत पहुंच गया। मान लो घर से एक ही हॉस्टल में दो विद्यार्थी हैं, दो फ्रेंड हैं, एक आया इंस्टीट्यूट।
एक तो है जो मान लो अपने बाइक से आ रहा है, एक पैदल आ रहा है। तो बाइक वाले का मान लो स्पीड फाइव है या साइकिल वाले का, और एक का कितना है? फोर है। जो तेज चल रहा है ना, वो इंस्टीट्यूट पहुँच के क्या देखता है कि इंस्टीट्यूट बंद है। तो रिटर्न इमीडिएटली करा तुरंत लौटता है। और जब तक ये तेज वाला यहाँ तक लौट के आया, स्लो वाला यहीं तक आया था, तो तुरंत कहता है कहाँ जा रहा है, लौट, आज तो ताला लगा हुआ है, है ना जी। तो जितने समय में बी, ये था कौन, ए, ये कौन, बी यहाँ जा कर के यहाँ तक लौटता है, उतने समय में ये यहीं तक जाता है। और ये जगह को क्या मान लिया, आर। मतलब खूब ध्यान से देखो, जो तेज वाला है पी से क्यू गया और क्यू से आर आया, आज जो स्लो वाला है पी से आर ही आया है। तो ये मान लो इस बीच के डिस्टेंस को हम लोग क्या मान लें, एक्स। तो बताओ पी कितने, ये बी कितना चला, यहाँ से यहाँ अठारह चला, अठारह प्लस एक्स वापस भी आया, और ये स्लो वाला कितना चला, अठारह माइनस, तो एटीन प्लस एक्स, कौन चला, बी, और ए चला एटीन माइनस एक्स। इसका स्पीड था कितना, फाइव, जो तेज चल रहा है, इसका स्पीड था फोर, और समय इक्वल होगा, टाइम will be same. अच्छा तो टाइम सेम क्यों होगा, क्योंकि दोनों को एक दूसरे पर भरोसा नहीं है। एक ही हॉस्टल में दोनों एक साथ ताला मारा, निकला। अब जितने समय में तेज वाला यहाँ जाकर यहाँ तक आता है, उतने समय में स्लो वाला यहीं तक जाता है। तेज वाला कितना चला, यहाँ से यहाँ है दूरी अठारह, अठारह प्लस एक्स, और स्लो वाला कितना चला, अठारह माइनस एक्स। अब एक्स का मान निकाल लो, एक्स का मान आएगा दो, या तो क्रॉस मल्टीप्लाई या ऑप्शन से मान रख के देख लो, ऑप्शन नहीं है। हाँ तो एक्स का मान दो बोले हैं, तो अठारह में से दो घटाओगे तो कितना होगा, ये अठारह माइनस दो है बराबर सोलह, ये आया कितना, दो। तो सिंपल, आगे से कोई फिगर नहीं बनाएँगे। अठारह किलोमीटर स्लो वाला कितना चल रहा है, अठारह माइनस एक्स, तेज वाला कितना चल रहा है, अठारह प्लस एक्स, इसका स्पीड चार, इसका स्पीड पाँच, क्रॉस मल्टीप्लाई किया एक्स बराबर दो। क्वेश्चन पूछ रहा है अठारह माइनस एक्स कितना, तो अठारह माइनस एक्स।
ठीक है। अच्छा तुम लोग के फेस की ओर देख रहा था, ऐसे शो कर रहा, बाप रे कितना गर्मी लग रहा है, अब तो बेहोश होने वाले हो तुम लोग। हाँ? पानी हम रखे हुए हैं, इधर भी है, है ना जी? तुम भी च्युइंगम खा रहा है, हाँ? क्लास में च्युइंगम और माउथ फ्रेशनर अलाउड नहीं है, कोई भी तरह का माउथ फ्रेशनर क्लास में आई। अब, अब एक बच्चा पान खा के चला आया, कहा कि सर वो च्युइंगम खाता है तो कुछ नहीं, तो पान तो उससे शुद्ध चीज है। हम कहे हाँ ठीक है, अगले दिन से मत आना। हाँ हम कह दिए कि मत आना, शाम में इवनिंग वाला बैच में था, हम कहा छोड़ देना बाबू मत आना। अब कल हो गया गुटखा खा के आएगा, आज जगह ना मिलता है ना तो बस बगल वाले के पॉकेट में थूक देता है। पढ़ रही कि गप कर रही है? क्वेश्चन बनाओ अगला। सेम है क्या जी? हाँ बाईस किलोमीटर है, तो बताओ एक जाएगा बाईस प्लस और एक जाएगा बाईस माइनस, तेज वाले का स्पीड कितना और स्लो वाले का, फिर सॉल्व करो, बाईस दो चौबीस, बाईस माइनस दो हो गया, यानी यहाँ भी x बराबर दो आएगा। तो डिस्टेंस पूछ रहा है बाईस माइनस दो का, यानी बीस किलोमीटर। एक बार दो बार बनाओगे उसके बाद से तो फटाफट बनने लगेगा। बना क्या है हो? एक दिन का डांट का बहुत असर है। अगला क्वेश्चन पढ़िए। एक आदमी एक शहर में, a man walk to a town at the rate of eight है, टेन है। एक आदमी एक शहर में टेन किलोमीटर पर आवर, तो लिख ही दिया है, अच्छा लिख दिया है, लेकिन यहाँ वही चीज होगा, यहाँ गलत मैंने नहीं लिखा था। टेन किलोमीटर प्रति घंटे चलता है और a man walk to a town at the rate of पहला स्पीड कितना है?
अच्छा ये होल था इसीलिए कंप्यूटर नहीं लिया होगा। Five and half, five and half kilometre an hour, तो ये है कितना, five one by two kilometre per hour. समझ में आ रहा है? जा रहा है साढ़े पाँच के स्पीड से और लौट रहा है दस के स्पीड से, तो बताओ जब और टोटल समय कितना लग रहा है, छः घंटा बारह मिनट। अब बताइए छः घंटा बारह मिनट को छः पूर्णांक बारह बटा साठ लिख सकते हैं क्या? तो बारह इकाई बारह, बारह पचे पाँच छः तीस और एक इकतीस बटा, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? अब हम लोग क्या जान रहे हैं कि ये तो सम ऑफ टाइम है T one plus T two और ये है इकतीस बटा पाँच, है कि नहीं? और DISTANCE को क्या मान लें, डी बटा ग्यारह बटा दो, तो दो यहाँ चला जाएगा, प्लस डी बाई दूसरा का कितना है टेन, और टोटल समय इकतीस बटा पाँच, डी निकाल लेंगे। निकालिए तो, तो निकालिए नहीं रहा है।